नमस्कार, प्राइमरी स्कूल के प्रधानाध्यापक, नोडल शिक्षक और आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री, आप सभी लोगों से हमारा विनम्र निवेदन है कि हमारा ये वीडियो शुरू से अंत तक पूरा देखें, क्योंकि ये वीडियो आप सभी के लिए ब्रह्मास्त्र का काम करने वाला है, गागर में सागर भरने वाला है। इस वीडियो में 1 अप्रैल 2022 से लेकर और 15 सितंबर 2022 तक की सभी गतिविधियाँ संचालित करने का बहुत ही संक्षिप्त, सरल, आसान शब्दों में वर्णन किया गया है। तो आइए देखते हैं हमारे द्वारा तैयार की हुई इस फाइल को, जो कि हर शिक्षक, हर नोडल शिक्षक को, हर आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री को ऐसी फाइल तैयार करनी होगी और विद्यालय में संचालित होने वाली गतिविधियों को इस तरह से रिकॉर्डेड करना होगा, लिखना होगा कि 1 अप्रैल 2022 से 15 सितंबर 2022 तक ऐसे होगा संचालन। तो इसमें कक्षा एक और बाल वाटिका, अर्थात कक्षा एक और बाल वाटिका में जो बच्चे आते हैं, कक्षा एक में एडमिशन कब करते हैं? जो बच्चे छः वर्ष के हो रहे होते हैं, छः वर्ष के बच्चे का एडमिशन कक्षा एक में करते हैं और बाल वाटिका में वो बच्चे आते हैं जो पाँच से छः वर्ष के बीच के हों। तो ऐसे बच्चों को सम्मिलित करके नोडल शिक्षक एवं आंगनवाड़ी दोनों को संयुक्त रूप से कक्षा एक और बाल वाटिका के बच्चों को विद्यालय में निम्न गतिविधियाँ करानी होंगी। सबसे पहले तो ध्यान दीजिए, सबसे पहले हमें कुछ भी कराने से पहले क्या करना होगा। सबसे पहले तो हमें करना होगा 31 मार्च 2022 का शासनादेश, जो कि आपको आपके एआरपी के द्वारा पीडीएफ के रूप में मिल गया होगा। आप इस वीडियो के इस स्क्रीन पर भी देख सकते हैं इस तरह से। तो इसका इस ये शासनादेश, ठीक है। इसके बाद देखिए क्या है, कक्षा एक में 12 सप्ताह के गतिविधि कैलेंडर की फोटो कॉपी निकलवा कर, जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं आप, ये भी इसकी भी पीडीएफ आपके एआरपी लोगों ने दी होगी। तो हमने यहाँ पर इसको कलर्ड में नहीं बल्कि ब्लैक एंड वाइट में निकलवाया है, जिसमें व्यय भी कम होता है इस तरह से ये।
तो इनकी भी आपको 12 सप्ताह सप्ताह के ये सभी कैलेंडर जो हैं इनकी फ़ोटोकॉपी निकलवा कर अपनी इस फाइल में रखना होगा। इसके बाद देखिए आकलन प्रपत्र, ये इस तरह से ये तीन चीज़ें ध्यान रहे सभी आंगनवाड़ी कार्यकर्त्री और सभी हमारे नोडल शिक्षक ये ध्यान रखें कि इस तरह का बच्चे का आकलन प्रपत्र, प्रत्येक बच्चे का आकलन प्रपत्र आप चाहें तो सुविधा अनुसार इसे, इसका एक रजिस्टर तैयार कर सकते हैं। एक ही रजिस्टर में बच्चों का ये डाटा फिल कर सकते हैं और ये आकलन प्रपत्र को भी इस तरह से इन कॉलम को इसमें इसी तरह से बनाकर लिख सकते हैं। तो रजिस्टर तैयार कर लें या फिर इस तरह से आकलन प्रपत्र ही रख लें। तो ये काम आपको करना होगा 25 अप्रैल से पहले, ये तैयार करना होगा। तो ध्यान दीजिए कि सबसे पहले पहला काम सबसे पहला काम ये है कि इन चीज़ों इन इस शासनादेश का और ये साप्ताहिक कैलेंडर की फोटोकॉपी और आकलन प्रपत्र, इन तीन चीज़ों को आपको अपनी क्लास में या अपनी फाइल में तैयार करके को रख सकते हैं। सेकंड नंबर पर देखिए नामांकन। तो आपका ये जो शासनादेश है, इधर देखिए ये शासनादेश है, यहाँ पर ये सारी गतिविधियाँ जो करानी हैं एक अप्रैल से और पंद्रह सितंबर तक, तो शॉर्ट में यहाँ दी गई हैं, लेकिन आपको ये गतिविधियाँ करानी कैसे हैं तो इनको थोड़ा सा समझाते हुए हमने इस फाइल में मेंशन किया है, वही हम आपके साथ शेयर करना चाहते हैं। 21 अप्रैल से 24 अप्रैल तक कक्षा एक में नामांकित छात्र छात्राओं की माताओं को और गांव के कुछ जागरूक वरिष्ठ जन, समाज सेवा में रुचि रखने वाले लोग, एसएमसी सदस्य, अध्यक्ष, प्रधान आदि को बुलाकर एक बैठक आयोजित करनी है और उस बैठक का नाम होगा चहक कार्यक्रम के तहत बुलाई हुई बैठक। अर्थात 21 अप्रैल से 24 अप्रैल तक विद्या आपके क्लास कक्षा एक के लिए या बाल वाटिका के लिए एक कार्यक्रम चलाना होगा। नोडल शिक्षक और आंगनवाड़ी कार्यकर्त्री दोनों लोगों को मिलकर चहक कार्यक्रम, जिसमें करना क्या है, जो बच्चे हैं उनकी माताओं को बुलाना है और जो गांव में जागरूक वरिष्ठ जन, समाज सेवी लोग जो रुचि रखते हैं लोगों की मदद करने में, या जो लोग ये चाहते हैं कि हमारे गांव की शिक्षा में सुधार हो, गांव में गांव की व्यवस्था, आर्थिक व्यवस्था आदि में सुधार हो, सबको बुलाकर एक बैठक आयोजित की जाए और उस बैठक में शिक्षक के द्वारा, प्रधानाध्यापक के द्वारा एक हैवी मोटिवेशन दिया जाए, उनको समझाया जाए, गांव की भाषा में, गांव के लोगों के स्तर के अनुसार उनको समझाया जाए कि शिक्षा में क्रांतिकारी सुधार लाने के लिए कक्षा एक से ही शिक्षा मंत्री, निदेशक, महानिदेशक, जिला अधिकारी, बेसिक शिक्षा अधिकारी, खंड शिक्षा अधिकारी, शिक्षक, प्रधानाध्यापक और भी सभी बेसिक और भी सभी बेसिक शिक्षा के तंत्रों का मुख्य प्रयास एक अप्रैल 2022 से और 15 सितंबर 2022 तक पाँच वर्ष से लेकर छः वर्ष तक के बच्चों को अच्छी व गुणवत्ता परक शिक्षा प्रदान करना है, क्योंकि पाँच वर्ष से छः वर्ष तक की आयु में व्यक्ति के मस्तिष्क का सॉरी व्यक्ति के मस्तिष्क का 80 प्रतिशत विकास हो जाता है। 80 प्रतिशत विकास का मतलब क्या हुआ कि एक तरह से अगर देखा जाए तो बच्चे के दिमाग का विकास सबसे ज़्यादा जो है वो कब होता है? पाँच वर्ष से लेकर और छः वर्ष की आयु तक। अर्थात जब तक बच्चा छः वर्ष का होता है उसके मस्तिष्क का पूर्णतः, लगभग पूर्णतः विकास हो चुका होता है। अतः प्रथम सोपान कक्षा एक में सबसे पहले सभी शैक्षिक तंत्रों का जो जोर है और उनका जो निरीक्षण बिंदु होगा और जो भी पूरा प्रयास होगा वो कहाँ पर होगा? कक्षा एक पर होगा। यदि शिक्षा में मजबूती से सुधार किया जाता है, यानी कक्षा एक में यदि शिक्षा में मजबूती से सुधार किया जाता है तो बच्चे की आयु और कक्षा आगे की कक्षाओं में जो भी दक्षताएं होंगी उनको हासिल करने में बच्चे के लिए बहुत ही सहज, सरल और आसान होगा। ऐसी मंशा हमारे शासन की, हमारी सरकार की, हमारे शिक्षा विभाग की है। और इसीलिए इस प्रकार बैठक में सभी प्रतिभागियों से, मुख्यतः माताओं से एक वचन लिवाइए कि वो अपने बच्चों को प्रतिदिन विद्यालय भेजेंगी। समय मिलने पर समय मिलने पर विद्यालय में सीखी गई गतिविधियों पर अपने बच्चों से चर्चा करेंगी, उनसे बातचीत करेंगी, उनसे पूछेंगे कि बेटा आज क्या कराया गया है। इसके बाद 25 अप्रैल 2022 से गतिविधि कैलेंडर के अनुसार कक्षा एक बाल वाटिका में गतिविधियां संचालित करनी हैं।
कक्षा एक की गतिविधियों का उद्देश्य, ये गतिविधियाँ क्यों कराई जाएँगी? आखिरकार कक्षा एक या बाल वाटिका में इन गतिविधियों के माध्यम से पढ़ाई क्यों होगी? इनको सीधे सीधे अक्षर लिखना या नंबर लिखना क्यों नहीं सिखाया जाएगा? तो इन गतिविधियों का उद्देश्य जो है या बारह सप्ताह का जो कैलेंडर आया है उसके आधार पर जो गतिविधियाँ होंगी उनका मुख्य उद्देश्य क्या है, इसको बैठक में ज़रूर एक बार बताया जाए कि बच्चा विद्यालय की ओर आकर्षित हो, बच्चा विद्यालय नियमित और खुशी खुशी भागता हुआ ज्ञान के लिए आए, ज्ञान को आए। अर्थात जो समस्याएँ हमारे बेसिक में सबसे बड़ी समस्या है वो क्या है कि कक्षा एक में बच्चे आते नहीं हैं और नियमित नहीं रहते हैं, तो उनकी फर्स्ट क्लास जो है कक्षा एक जो है ना उसमें बच्चे आ नहीं पाते हैं, उनका जो वर्ण ज्ञान है वो सब छूट जाता है और बच्चा हमारा कमज़ोर हो जाता है, जिससे कि क्या होता है कि वो आगे की जो क्लासें हैं उनमें भी दक्षताएँ हासिल नहीं कर पाता है। और देखिए ये जो चहक चहक प्रोग्राम रखा गया है जिसमें अभिभावकों को, गांववासियों को मोटिवेशन करना है, अभिमु-, अभिमुखीकरण करना है जिनका, उसका तात्पर्य है, चहक की फुल फॉर्म है children having happiness and acquiring knowledge, मतलब बच्चे खुशी खुशी विद्यालय में नॉलेज यानी ज्ञान को प्राप्त करने के लिए आए। तो ये है चहक प्रोग्राम का उद्देश्य। आगे देखिए, अब हम गतिविधियों का संचालन करेंगे 25 अप्रैल से, ठीक है। 25 अप्रैल से जो हमको कैलेंडर दिया गया है या हमारे पास जो पीडीएफ आई है, आप इस पर देख सकते हैं ये पीडीएफ, ये हमारे एआरपी महोदय ने व्हाट्सएप ग्रुप के थ्रू शेयर की है। तो इस पीडीएफ में जो सप्ताह साप्ताहिक कैलेंडर दिया गया है गतिविधियों का, तो प्रथम तीन सप्ताह 25 अप्रैल से 14 मई तक कैलेंडर में दी गई गतिविधियों को बच्चों के साथ करने से पहले, यानी गतिविधियाँ हम करेंगे, जैसे हमने 25 अप्रैल को कोई एक गतिविधि की, फिर उस गतिविधि में हम अपने एक एक बच्चे को नोटिस करेंगे, उनका आकलन करेंगे। उसके बाद जो आकलन प्रपत्र है, जैसा अभी दिखाया था आपको आकलन प्रपत्र ये वाला है ना, तो इस आकलन प्रपत्र के थ्रू इसमें ये संकेतक दिए गए हैं, इसको बच्चों के सामने नहीं रखना है। ये बच्चों को गतिविधि कराने के बाद एकांत में अलग बैठकर ये एक बच्चे का आकलन प्रपत्र होगा और उस बच्चे ने गतिविधि में किस तरह से प्रतिभाग किया, कितना सक्रिय रहा, उन सब के आधार पर इन संकेतकों के सामने ये जो पहला आकलन है वो आपको 25 अप्रैल को ही करना होगा। उसके बाद ग्रीष्म अवकाश होंगे कब? 20 मई से 15 जून तक। तो आगे चलते हैं सिक्स पॉइंट पर। ग्रीष्म अवकाश के उपरांत हमारे विद्यालय 15 जून सोलह जून से खुलेंगे। तो 16 जून से क्या करना है? 16 जून से लेकर 25 जून तक, 16 जून से लेकर 25 जून तक जो पहले तीन सप्ताह में गतिविधियाँ कराई थी, यानी कि 25 अप्रैल से 14 मई तक, 25 अप्रैल से 14 मई तक जो गतिविधियाँ कराई थी उन्हीं गतिविधियों को रिपीट करना है, रिवाइज करवाना है, पुनरावृत्ति करवानी है 16 जून से 25 जून तक। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, 27 जून से लेकर 30 जुलाई तक, 27 जून से लेकर 30 जुलाई तक गतिविधि कैलेंडर के चौथे सप्ताह से आठवें सप्ताह तक की गतिविधियों का संचालित, संचालन कराना है। और इसके बाद 1 अगस्त से 27 अगस्त तक गतिविधि के नौवें से बारहवें सप्ताह तक की गतिविधियों का संचालन कराना होगा। अब ये गतिविधियाँ जो हैं वो आपको इस कैलेंडर में ही मिलेंगी, इसीलिए तो मैं कह रही हूँ कि ये कैलेंडर जो है और शासनादेश है ये सब आपके पास हमेशा उपलब्ध होना चाहिए। इसकी आप फोटोकॉपी करा के अपने पास ज़रूर रखें, हर एक आंगनवाड़ी कार्यकर्त्री और नोडल शिक्षक और प्रधानाध्यापक, क्योंकि प्रधानाध्यापक के लिए तो आंगनबाड़ी से लेकर और कक्षा पाँच तक की जिम्मेदारी होती है। प्रधानाध्यापक को ये पता होना चाहिए कि आखिर हमारी किस क्लास में क्या होना है, इसलिए ये सारा मटेरियल जो है वो प्रधानाध्यापक के पास भी होना चाहिए। जैसे कि मैं अपने विद्यालय की प्रधानाध्यापिका भी हूँ और नोडल शिक्षक भी हूँ। आगे देखते हैं कि ये बारह सप्ताह तक की गतिविधियाँ हो गई हैं कैलेंडर के अकॉर्डिंग। आगे देखते हैं ये न, नवा पॉइंट कि बारह सप्ताह तक की गतिविधियाँ होने के बाद एक सितंबर से पंद्रह सितंबर तक बच्चों के द्वितीय चरण का आकलन करना होगा। बच्चों के द्वितीय चरण का आकलन करना होगा। आकलन प्रपत्र में देखिए आप, ये रहा।
तो ये जब हमारी 12 सप्ताह की जो गतिविधियाँ पूरी हो जाएंगी, एक सप्ताह से लेके 12 सप्ताह तक की, तो उसके बाद हमको इस आकलन मतलब द्वितीय चरण का आकलन करके उसको फिल करना होगा। और इसी के साथ एक बात को विशेष ध्यान रखना कि बच्चों को ये बिल्कुल भी ना मालूम हो, भनक भी ना लगे, आप क्लास में चर्चा भी ना करें कि बच्चों का आकलन किया जा रहा है या रिजल्ट तैयार हो रहा है। इससे बच्चा जो है वो सहम जाएगा, संकोच करने लगेगा। तो इस बात का विशेष ध्यान रखा जाए। बच्चों के द्वारा गतिविधि में सक्रियता को ध्यान से देखें या अवलोकन करें। और ये एक दिन की गतिविधि नहीं, पूरा 25 अप्रैल से लेकर बारहवें सप्ताह तक की गतिविधियों का आकलन जो है वो द्वितीय चरण में आपको दर्शाना है प्रत्येक बच्चे का। दसवां पॉइंट, प्रत्येक नोडल शिक्षक एवं आंगनवाड़ी को एक रजिस्टर तैयार करना होगा जिसमें प्रतिदिन की गतिविधि का नाम एवं कक्षा एक में बाल वाटिका में आए हुए बच्चों का नाम लिखना होगा। इससे आपको ये पता रहेगा कि बच्चे हमारे कितने उपस्थित हो रहे हैं और जब वो अनुपस्थित भी होंगे तो आप उनके अभिभावकों से संपर्क करके उनको प्रेरित करके बच्चों को विद्यालय बुलाइए, क्योंकि ये एक बहुत ही बड़ा सराहनीय कदम है हमारे शिक्षा विभाग का कि शिक्षा में सुधार आरंभ भी किया तो कक्षा एक से। वास्तव में हमारी शिक्षा की जो नींव है वो कक्षा एक है। तो आगे देखते हैं, इसी के साथ साथ द्वितीय चरण का चहक कार्यक्रम भी होगा, क्योंकि इसको ख़त्म नहीं करना है। ये जो निपुण भारत मिशन है वो 2026 से 27 तक के लिए है, जिसका सीधा सीधा उद्देश्य है कि कक्षा तीन में जब बच्चे पहुँचें तो धारा प्रवाह हिंदी और गणित की जो बुनियादी संक्रियाएं हैं उनमें बच्चा पारंगत हो सके। इसीलिए ये तभी संभव है जब हम कक्षा एक से, बाल वाटिका से पाँच से छः वर्ष तक के बच्चे को अच्छी शिक्षा, गुणवत्ता परक शिक्षा देंगे। और सभी नोडल शिक्षक आंगनवाड़ी कार्यकर्त्रियों के पास बीआरसी से प्राप्त विद्यालय के लिए तैयारी हेतु मार्गदर्शिका, जो कि स्कूल रेडीनेस के प्रशिक्षण में प्राप्त हुई थी, वो होनी चाहिए क्योंकि इसमें बहुत ही अच्छी अच्छी गतिविधियां हैं और बच्चों के लिए टीएलएम भी बनाने के लिए उसमें काफ़ी विधियां दी गई हैं। तो इस पुस्तिका को अपने पास रखिए और अगर किसी को ना भी मिल सकी हो तो प्रधानाध्यापक जो हैं वो अपने बीआरसी से संपर्क स्थापित करके इस पुस्तक को विद्यालय में उपस्थित करवाएं और जिसका सभी लोग अध्ययन भी करें। All the best for all teachers of Balvatika और class first. Please subscribe my channel for new next video चहक program. हमारा सभी से विनम्र निवेदन है कि हमारी वीडियोस को देखने वाले बहुत से लोग हैं, व्यूज़ भी काफ़ी हैं, बट अभी तक सब्सक्रिप्शन करने वाले लोग बहुत कम हैं। और आपसे निवेदन है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करिए। नेक्स्ट वीडियो जो है वो हमारे विद्यालय में जो चहक प्रोग्राम होगा बहुत ही भव्य और आकर्षित रूप में होगा, आकर्षक रूप में होगा, उसका वीडियो आपको बहुत ही जल्द उपलब्ध कराने वाले हैं हम। और हमारा ये जो प्रोग्राम है वो कब से होना है, 21 अप्रैल से लेकर 24 अप्रैल के बीच में। और तब तक आपके पास मैं कोशिश करूँगी कि 21 अप्रैल को ये प्रोग्राम अपने विद्यालय में संचालित कर 22 अप्रैल तक आपको ये वीडियो उपलब्ध कराएं। तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें। Thank you.